अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए समोसे की न्यू और यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ। इसको बनाना बेहद आसान है और ये दिखने में भी बहुत ही मज़े के लगते हैं। जो भी एक बार खाएगा आपके ही गुन गाएगा। Let's start the recipe. सबसे पहले डो प्रिपेयर कर लेंगे। डेढ़ पाव मैदा लिया है। इसमें मैं हाफ टी स्पून साबुत ज़ीरा और हाफ टी स्पून अजवाइन डालूंगी। साथ ही इसमें हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। अब हम इसमें टू टेबल स्पून घी डालेंगे और इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ये तमाम चीज़ें मिक्स हो जाए तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसकी एक सख्त सी डो तैयार कर लेंगे। डो यहाँ पे तैयार हो गई है। इसको घी से ग्रीस करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पे चार अदद आलू लिए हैं उबले हुए। इनको हम मैशर की मदद से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। आलू यहाँ पे मैश हो गए हैं। अब मैं इसमें तमाम चीज़ें शामिल करूँगी। सबसे पहले हम इसमें स्पाइसेस डालेंगे। सुरख मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून, नमक हस्बे जायका, चाट मसाला वन टीस्पून। अब मैं इसमें एक अदद प्याज डालूंगी फाइन कट की हुई। साथ ही इसमें हरा धनिया एक मुट्ठी और सब्ज़ मिर्चें दो से तीन अदद बारीक काट के ये भी शामिल कर देंगे। और अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक स्पाइसेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। डो यहाँ पे तैयार हो गई है। इसको अच्छी तरह से सेट करेंगे हाथों की मदद से और इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे और इसका एक पेड़ा बना लेंगे। अब हम इससे एक बड़े साइज़ की रोटी बेल लेंगे। रोटी को हमने बेल लिया है, इसे साइड पे रखेंगे और इसी साइज़ की हम दूसरी रोटी बेल लेंगे। दूसरी रोटी को भी हमने यहाँ पे बेल लिया है और स्टफिंग के मैंने छोटे-छोटे से बाल बना लिए हैं। अब हम इसको रोटी के ऊपर रखते जाएंगे, किनारों से थोड़ा सा हटा के और फासले से रखेंगे।
ये देखें इस तरह से रखने के बाद हाथों की मदद से इनको हल्का हल्का प्रेस कर लेंगे। अब यहाँ पे उबले हुए अंडे हैं जिनको मैंने स्लाइसिस में कट कर लिया है, ये इसके ऊपर रखते जाएंगे। यहाँ पे मैदे और पानी का मैंने एक घोल तैयार किया है, इसको लगा देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। घोल लगाने के बाद अब हम दूसरी रोटी को इसके ऊपर रख देंगे। इस तरह से पहले आधी के ऊपर रखेंगे और फिर हम इसको यूं पकड़ के फैला देंगे। इस तरह से अच्छी तरह से इसको कोनों से प्रेस करेंगे। दूसरी रोटी ऊपर रखने के बाद अब हम यहाँ पे एक कटोरी लेंगे और इसकी मदद से इसको कट कर लेंगे। अच्छी तरह से आपने हथेली की मदद से इसको प्रेस करना है इस तरह से। और ये देखें मैंने तमाम डो को कट कर लिया है और एक्स्ट्रा डो को हम हटा देंगे। एक्स्ट्रा डो हटाने के बाद अब हम इसको मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए फोक की मदद से इस तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। अब बारी है तलने की। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करके मीडियम टू लो हीट कर दें और इनको फ्राई कर लें। बहुत ज़्यादा मत भरा करें, फिर चीज़ें नरम पड़ जाती हैं जो भी आप फ्राई कर रहे हो। और ये देखें किस कदर खूबसूरत हमारे समोसे तैयार हो गए हैं, ज़बरदस्त। एक मैं आप लोगों को कट करके दिखाऊंगी। ये देखें अंदर से कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है और ये खाने में भी बहुत ही लजीज है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।